यह article काफी interesting है, आप लोगों ने कावत सुनेगी, तू कौन की मैं खामा खा, वो हाली बात देखने को मुलती है, बंगला देश के अंदर में अभी बाड़ आ गई, तो भाई यह कह रहे हैं कि इंडिया की वज़े से बाड़ आ गई, हमारी देश की external information ने बोला, कि ऐसा कुछ नहीं है, तो दो देशों के relation जो है, वो खराब होते वहीं नजर आते हैं, बेसिकली दंबूर डेम है तरिपुरा के अंदर में, तो उस पर्टिकलर डेम की वैसे आपर फ्लड़ा है, तो बात यह करना और बैट कर इसका solution निकालना, यही सही रहेगा, रियल टाइम में अग इंडिकल काफी इंटरसिंग है, आप लोगोंने कावच सुनेंगी, तो कौन की मैं खामा खा, वो हाली बात देखने को मुलती है, बंगला देश के अंदर में अभी बाड़ आ गई, तो भाई, यह कह रहे हैं कि इंडिया की वज़े से बाड़ आ गई, हमारे देश के अंद कार जो है, वो अपनी नाकामियों का ठेक रहा है, भारत के ओपर फोड़ने के लिए तयार है आज की डेट में, यह situation आप लोगों को देखने को मिलेगी, और इसी की वज़े से आज की डेट में वो बार बार अभी से खसीना जी का उन्होंने जो basically passport है, वो cancel कर दिया, ठीक है और अपना बच के निकल जाओ, तो बंगला देश में अभी flood आई, बार आई, तो उन्होंने बोला, तिरपुरा के अंदर में एक dam है, उसकी वेसे बार आ गई, हमारी देश की external affirmation ने बोला, कि ऐसा कुछ नहीं है, इसकी वेसे बार नहीं आई है, मतलब सोचके देखो कि ब बंगला देश के अंदर में, उसकी allegation जो इन्होंने भारत के खिलाब लगाई है, तो यहाँ पर flood, यह Eastern District बंगला देश में देखने को मल रही है, जिसकी वज़े से यहाँ पर protest होने लगा, और इंडिया को blame किया जाने लगा, कि situation इसकी वेसे है, भारत ने flood ला दी, इनके द्वारा बोला गया कि हमारे देश के अंदर में, यहाँ पर बेसिकली दंबूर डेम है तिरिपुरा के अंदर में, तो उस particular डेम की वेसे यहाँ पर flood आया, अब यहाँ पर सोच के देखो कितना आसान होता है यहाँ पर किसी को blame करना और निकल जाना, तो यहाँ पर इनके जरकारती बताए जरा, इंडियन ओशिन के अंदर में, मोल दी जिसने ऐसी एरकादे की थी, तो सेम कंडिशन ही देखने को मर रही है, जो भी हो भारत के उपर में आरोप लगा दो, मोह का बढ़ रहे है, जो गंगा है, उसमें हाथ दो लो वाली बात चल रही है, मिनिष्ट निकलने का रास्ता कहीं छोड़ोगे, तब ही तो जाएगा ना, तो यहाँ पर आप लोग सोचों यहाँ पर, तो इन्हों ने बोला, जो यह कंडिशन यहाँ पर देखने को मिल रही है, यह बेसिकली, यह यहाँ पर गुमती जो रिवर है, इसके वज़े से यहाँ पर यह क यहाँ पर में, और वहाँ पर बारिस हो रही है, और नदी में पानी आ रहे है, तो यहाँ पर तुम ब्लेम करो के हमको की हमारी वैसे यहाँ पर देखने को मिल रही है, यह तो इसके अंदर में जो पानी है, जब एक्सेसिव पानी आएगा, यहाँ पर इतना बारिस बरसे क तो भाई नोर्मल सी बात है अगर उसमें से पानी रिलीज नहीं करेंगे और यह भी सबसे इंट्रेसिंग चाहिए यह जो पर्टिक्लर डैम है और जो यह पर्टिक्लर रिवर है आपर इसके बारे में आप लोग याद रखने हैं आपर कोश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकते हैं इसमें ओटो रिलीजिंग फैसिलिटी यह है ओटो रिलीजिंग का मतलब समझते हो यह डैम के अंदर में बड़ी अच्छी फैसिलिटी दी जाते है आज की डेट में इसके पीछे रीजन यह है कि कल को चल कर सोच के देखो मा हुआ ठारीश इतनी तकड़ी हो गई कि पानी तकड़ा बर गया और बांदी तोटगया पूर अजब बांद के अंदर में आज की डेट में वाव बड़ेगा तो अपने आप पानी निकलना हो जाएगगा तो जब आप नोको पता है कि जून से लेकि जुलाई अगस्ट लोग कहां पर बैटे हुए अगस्ट में बैटे हुए अभी तो सेप्टमबर का महिना भी बचा हुआ है फुल टो मौनसून वाला टाइम होता है और मौनसून के बारे बात करें तो मौनसून जो है यह आएगा यहां पर और अभी तो टाइम भी हुआ है कि अच्छी कासी बारिस आप लोग को देखने को मिलेगी तो यह पर्टिक्लर सिच्वेशन जो है यह इसको इस तरीके से ब्लेम मत करो क्योंकि ओटोमेटिक पानी रिलीज होता है यहां पर और वो स्टेंडर सेप्टी क यह फाल्तु के ब्लेम मत लगाओ और इसमें सबसे इंपोर्टेंट चीज कहा है देखो आप लोग सोचो यहां पर यह ऐसा तो नहीं कि यहां पर आज की डेट में जो बंगलादेश के अंदर में जो लोकल जो लोग हैं उनकी उन्होंने यह चीज सोच लियोगी कि भारत न होगा कोई ने कि टो होगा इनका इनका रेडियो कोई यह ऐसी खबरे फैला रहोगा अगर ऐसी खबरे फैला ख़े तो इससे और ज्यादे दिक्कत देखने कु मिलेगी तो बाते करना और बैठ कर इसनका सूलोशन निकालना यही सए हैगा real time में अगर आप लोग data है आप लोग बोलो कि यार बारीस इतनी हो रही है हमारी देश के अंदर में जो authority age change को manage करें उसके साथ में discuss करो कि पानी इतना आ रहा है थोड़ी देर के लिए इसको manage कर लो भाई अगर कुछ दिक्कत होती है तो हम लोग तब तक अपना कुछ solution निकालते है इस तरीके से भी तो बात है कि जा सकते है कि यह बांद है इसमें आर पानी आ रहा है और इसकी वेसे वाड़ आ रही है हो सके तो थोड़े time के लिए इसको रोक सकते हो गया तब तक हम लोग अपने लोगों को वहां से निकाल लेंगे उसके बाद में तुम release कर देना लोगों की जान बच जाएगी तो इस तरीके से पर लेकिन बात तो करनी नहीं है साफ साफ यहां पर यह हरकते सारी ऐसी कर रहे है इनकी सरकार जिसके कुछ अधनी है और इसकी वैसे फिर दिक्कत देखने को मिल रही है पस किसी तरीके से इनका यह है कि अब भाई साब से न जो 15-20 साल से यहां पर सरकार चला रहे थी उसकी सरकार रट गई अब यह सोच रहे कि कैसे बस पावर अपने कबजे में रखनी है तो इस तरीके से नहीं हुआ करता है आप लोग यहां पर बाते करनी रही हो और फिर इस तरीकी बाते फैला रहो तो यहां पर मिनिस्ट्री उफ एक्षिनल फेर नहीं बता है भाई सारी चीजे हम लोग एक दूसरे के साथे मिलकर काम करते है और यह अगर कोई बाड आते है करना छोड़ दो तो यह कह रही है आपर कि जो भी चीजे है प्रोपर देखो कि इसकी वैसे क्या क्या दिक्कत है देखने को मिल सकती है सबसे बड़ी बात कहे हैं आपर सीक्योर्टी के कंसर्ण होते है आज की डेट में आप लोग देख लें आपर इंडियन हाई कमिस्टन जो है आज की डेट में यह परने वर्मा जो है उन्होंने भी कंसर्ण बोला इसको लेकर किया यह थ्रेट है कहीं ने कहीं इंडिया और बेसिकली बंगलादेश के बीच में आज केड़ में जब ऐसी सिचुएशन देखने को मिलती है क्योंकि बोटर पर दुनिया बर के इसके वज़े से और जिक्कते देखने को मिलेगी यहाँ पर तो यह सही नहीं है क्योंकि कोई एक नदी थोड़ी ना है इंडिया और बंगला देश के बीच में चोवन नदी रोस करती है दोनों की बाउंडरी को यहाँ पर तो किस-किस को मैनेज कर लोगे बारिस तो की दिक्कत निकल कर आती है तो दोनों बैठोगे उनकी टेक्निकलिटीज देखोगे उन पर डिसकसन करोगे कंसल्ट करोगे तभी तो सुलिशन निकल कर आएगा बस चुट अट फैंक तो बैसा लोगों के बीच में कि बंगला देश में बाड़ आ गए इंडिया की वज़े गए वहाँ पर आज की डेट में भी वो सिच्वेशन पर हैं नहीं नहीं है आज भी पूरे देश के अंदर में लोएंड ओडर जो है वो खराब हो रख था है तो सिच्वेशन समझाद नहीं रही है तो वासान तरीका है कि दूसरे के खिलाफ जाकर आ रोप लगा तो क्यों पर negative image बनेगी तो भारत पर blame डालते रहो और भाई सब अपनी रोटिया सेखते रहो तो दोनों चीज़े ऐसी देखने को मिलती है अब चाहे online बात कर लो चाहे सडकों में बात कर लो जो भी protest चल रहे हैं इसकी वज़े से यहां पर कहीं नहीं कहीं दिक्कत क्या रहे हैं निकल की डेट में यहां पर तो भाई साब चाहेना बैठा हुआ है कल को चल कर इसको कट कर सकता है तो 1947 से पहले इंडिया और पागिस्तान बंगलादेश एक हीवा करते थे तो पुराने बहुत सारे रेल के ट्रैक थे रोड के ट्रैक थे उनको रिवाइब करने की बात हम लोग कर जोगे तो इस तरीके से प्रोटेस्ट करवाते रहना हमारे देश के खिलाप में तो इससे हमारा इंट्रेस्ट और हर्ट होगा कुछ दिनों के लिए पर लेकिन दूसरों के कंदों पर हाथ रखकर आप लोग चलना सीख सकते हो अगर दोड़ना होगा तो अपने पैरों पर कलेमिटी जैसे फ्लर जैसी जो चीज आते हो किसी के हाथ में होती नहीं है आप लोग को समझना पड़ेगा कि किस तरीके से इसकी इंपोर्टेंस समझनी पड़ेगी कि बात ये करकर सोलुशन निकाला जाता है बैट कर कि क्या-क्या दिक्कत है मिस इन्फोर्मिशन फैला कर टेंसन को बढ़ाया जाता है टेंसन कमनी होती है अगर ऐसी तरीके से काम करना है तो करते रहो देखते है कब तक करोगे भैसाब तुम तो यह पूरा का पूरा सिच्विशन है जो आप लोग के सामने है तो मैं आसा करता हूँ कि आप लोग के मैंड में इसको लेकर अब किल इंडिया और बंगलादेश के बारे में कल को कुछ लिखने के लिए आ जाए तो एक बात हमेसा ध्यान रखना जो वोटर डिसिप्यूट वाला मुद्दा है वो हमेसा आप लोग को याद रखना है क्योंकि यह बहुत ही इंपोर्टेंट पॉइंट होता है यह अगर मैंसन करोगे क्योंकि चोवन रिवर है एक न अधिक रोज करती है जो इंडिया और बंगलादेश के बोडर को तो इस तरीके समझ सकते हैं तो अगर आंसर लिखने के लिए बैठो और यहां पर आप लोग इसको वेंसन ने करो तो इसका मतलब है कि आप लोग ने आधा अधा अध अधा ने लिखा है भारती है ठीक है तो इस तरीके सब्द लिखना उसमें गाले गलोच नहीं होने चाहिए टेकनिकल वर्ड होने चाहिए देखता हूं आप मेंसे आप लोग को बोलो पर जेंट टाइम पर इस इंसिडेंट के बाद में आप लोग को एक सोट नोट लिखना है इंडिया और बंगलादेश के रिलेशन के उपर में तो यह सोट नोट लिखे देखता हूं आप मेंसे कौन-कौन क्या लिख पाते हैं किस तरीके से आप लोग इसको पर जैट करते हैं बड़ाई बेसिक्स है ट्राइ करना लिखने की लिखोगे तो ही अंदर से चीजे न के लिए पूरा का पूरा इंसीतूट की एकट-एक क्वी एकट-एक आप लोग को किस्त देखने को मिलती है इतनी जितने में पूरा कोर्स कंप्लीट रहेगा Ц- estoy का पर्स नहीं मिलता हैं इतने में जितने में आप लोग को पूरा पूर्स है- इंगलिस और इसे के साथ Sóth मे free में है पूरा का पूरा course ताकि आप लोग foundation तियार कर सको answer writing में आप लोगो जीद की देखने को मिलेगी दुनिया भर के modal answer मिलेंगे same condition आप लोग यहाँ पर अगर state pieces की त्यारी कर रहो बिहार उत्तर परदेश उडिसा हरियाना मध्यपरदेश उत्राखंड हिमाचल परदेश तो साथ state pieces की classes चल रही है और यह सारी classes 2025 के लिए हैं तो अगर अभी से ही चीजों को serious लेकर चलोगे तो आप लोग चीजों को enjoy कर सकते हैं quality में कोई series based के साथ में आप लोग ध्यान रखना live और recorded lecture दोनों है Hindi और English में अच्छे से enjoy कर सकते हैं वह छोड़ा सा काम करने application पर जाओ play store पर जाओ application डाउनलोड करो एक छोड़ा सा यहाँ पर आप लोग की basically छोड़ी सी एक detail भरनी होती है फिर जाकर अपनी classes को enjoy करो या फिर study lover.in website का इस्तमाल कर सकते हो 4.9 की rating है application पर तो अंदाज लगा सकते हैं कि कैसी चीजे provide करा जा रही है तो अच्छे से enjoy करिए और आगे बढ़िए